पंझाबी तरपिन प्रगाम दे दरौगामार्सिटा नमस्गार। दरश को क़ए लीखक साहधकार किसी वी कोम दा सर्माया हुन्दे ने। साहध ते एतिहास किसी वी काउम दे उन्रैटे दे वच किन्ने वी योगदान पऊंदाओ介। एसा पता उससे सहितकार उना दी रचनामा ते उना दी जीवन चाहितों लगता है। आज असी गलबत करांगे एक अजेहे युग पुर्ष पारे जिना ने साहित दे विकास ले कलम भड़ी। गुर्मत दे विकास ते ले उना ने तलवार, तीग, कटार फड़ी, चक्र फड़या। ते संगीत ते ले उना ने सितार दे तार चंचनाय। राजदरबार दे विच बहुत मानदा पाई विद्वता लेती। ते उत्थे ओ नीती चेखवाय। ते जदो उना अपनी रचना लिखी ता उना ने प्रिजेशते उपनामते लिखी। साधी मुराद पाई कान सिंग ना बातोए जिनानों तुसी जानते भी हूँ। इना बारे गलबत करनते लिए अज असी अपने स्टूडियो विच खास तौरते सद्ध्या है तोड़े अपने जाने पिछाने मनने पर मनने पत्रकार डॉक्टर जगमेर सिंग बातवानू। पाठवाजी तोड़ा बहुत सारा स्वागते साथे आज ते इस पंजाबी जर्पन प्रोग्राम पिछ। सब्सक्राइब जाना चांदे हैं कि तुसी डॉक्तर जगमेर सिंग बातवा इंटोड़ा उपनाह में जा तोड़ा तकहलर से जा उंचलाया हुआ है इस तरह जी के पाठवाज जडा शब्द है। यदा सबंद मेरे अपने मेरे अपने जरम पुम्मी दी नाल है मेरे पेंड दे नाल है। परन्तु पिछे मेरा जड़ा पेंड पाठ हुआ जिला संगरूर देविच तैसील मौनक देविच एक छोटा ज़ा पेंड पाठ हुआ जित्थे की मेरा जर्म होया है मैं बेशे के दिल्ली देविच रहना हां परन्तु मेरी जडी बच्पन दी सिख्या है जा जीवन सक्केर लोगा देविच करके फ़ाबना मिनातमक तौर थे मैं हले भी आपने पेंड देनाल जुड़ा हुआ है तै मेरे नाम देनाल भी इजड शब्द है ओ जुड़ा होया है फिरा आजदा दोर है उते बड़ाइ तरक्षिल दोर है ऐसी तरक निगाल कर देनाँ आहसी दि तुसी पाई कान सिंग नाबा दूपर कुछ लिखना चाहिए काम कीता है वो केड़ी गाल से जिससे मुतासिर होए जिमे कि आप जी ने तरक दिगाल कीती है कान सिंग नाबा भेशक वो समय देक विद्वान होए ने परंतु उन्हां दी लिखतां देविच अपनु सब तुं जिड़ा के किसे दलील ते जा किसे बग्यान के सचाहिए पूरा ना उतुरदा होए बेशको तरम दी ब्याख्या कर देशन तरमन मन देशन परंतु नाडू ने दलील नू तरक नू हमेशा ही अपनी लिखतां देविच रख्या है ते ऐसे करके मेमना तो बहुत प्रवाब होया है जिदो शी अपने गुर्मत कर देशन गाल कर देशन टार असी करने किसादी शाड़ी सब्सक्राइए और दी बीच असी बेसिक तो खरते करने कि सड़ा अकीदा आये परोबसाये रहा हुआ हुए अट भी हुक्म अंदर बाहर हुगम बाहर ना कोई ते जहां आसी कर कि अज़न ना कि साधी जीवन जाच है यह विसादे विच्छ सिम्रन होई असी शर्ण विच आईए असी किर्द करिये ते असी देखे कि जीवन ना मक्सित कि यह तीजी का लग गुर्मत देविच आंदी है कि तप त्याग जीवन एक संग्राम है पाइकान सिंग नाबाने ज इस तरह लोग पलाई वास्ते इस दिवरत्यों कर सकते हां तर्म देज़े ने दो मुख मक्सद ने एक ताहीं प्रमातमानु पाणा जित्हों सी सारे आए हैं दुज्जा है मानमता दी सेवा उनने गुर्मत देज़े सिदा आंतने मानमता दी पलाई वाले ते प्रमातमान जोड़ने बाड़े उन्हानों हाइलाइट कीता है ते बाकी जड़े बैम परमने कई परकार देड़े लोग विश्वास ने उन्हां बारे बिन निस्पष्ट कीता है कि ठीक है सदियां तो चल दे आ रहे ने इना दापना एक महत्व है परन्तु असल देविच जड़ा गुर हम बार के जानके प्यार करना सिख्खिये ओनाय अकीदे दा इबादत दा प्रोसेदा एकादत दा एतराम दा एत्बार दा पाई कांचि नबा जड़ा तो क्यों मशूर ने उनन दा पशोकरता बैसे जलाब ठिंड़ा देविच पित्छो पिंड़ा देविच पिंड़ा है जलाब ठिंड़ा देविच और जाद देटिलों जाटसन परन्तु जेकरोन दिखांदानी परमप्रा विखिये ता उनन देजड़े एक पुर्खे ने बाबा नौत सिंग जी ओ महराजा रनजीश सिंग जी दे मसाहिव रहे ने परन्तु समा पाके नाबे देविच एक बड कर दे रहे ने ते पाई कांशिग नाबा दे पिता बाबन रेंड सिंग जी वी एक बहुत बड़े विद्वान होई ने उनने भी बहुत लंबा समा उते सेवा कीती है परन्तु कांशिग नाबने जेड़े उनना जेड़ा जनम है एथे रियास्त पर ट्याड़ा देविच कि छोटा जब इंड़ पैंदा है सब्ज बनेरा सब्ज बनेरा हाँ सब्ज बनेरा अच्छा जी उते नानके कर देविच जनम होया ते उस तो बाद बच्पन देविची अपने पिता बाबन रेंड सिंग जी दे पासे आगे ते इथे आके उनना दे जेड़ी एजूकेशन बिद्य है ओ अराम हो गई ते ज्यादा समय नंदा नाबे देविची ही गुजरिया है इस करके ना बाद जिड़ा शव्द देवना दे नाल क्योंकि होर भी नाने सारी जिड़ी जिन्दगी पार दिया जिने प्राप्तिया ने ओए थी कितिया ने कि इन्देरी कि उना दी अराइदर बादे विच बहुत ना सी खासतर देड़ी थे महराजा सी नाबा दे असे सुने के नराएन सिंग जी उननों डेड़ी ने पिता जी उना नों गुरूगरंथ साहब पूरा कंठस सी सराया सी ते ओए एक मिने विच चार विरां औकर दे सी ते एक वरा इसे तरह मह पुरा पाट आप बैठके सुनिया ते जदो उन्हानों लगा बहुत खुश है ता जान लगे उन्हानों जागीरी पेश कीती ते कि ये सही है ते उन्हान ने दीदी पाल के से उन्हों मुड़ा भी देता ये बिल्कुल सही है जी पुनमत्र बाबा निरैंड सिंग जी बहुत बड़े पाजन करन बाले क्रिसंत माँ पुश होए ने ते ओ जो अखंडपाठ कर दे सन एक कोई चौंकडी दे विच उसनों अती खंडपाठ दे नाम दे नाल दस्या जंदा है जी हाई एक जड़ा अखंडपाठ होना ने महाराजा हीरा सिंग जी दे समने कीता ते महाराज महाराजा हीरा सिंग जी दे मांदे विच एस खांदान परती एस परवार परती अराम तो ही बड़ा सतकार सी